Hello everyone, welcome to OOkul India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। हम लोग बात कर रहे हैं certificate physical and human geography by GC Leong की। Chapter 17 को हमने पिछले पार्ट में स्टार्ट किया है, जो कि सवाना और Sudan climate के टाइप के बारे में बात करता है। और इसमें हम लोगों ने देखा कि इस तरीके का जो climate है, यानी कि सवाना या सूडान टाइप का जो climate है, वो कहाँ पर पाया जाता है, उसका डिस्ट्रीब्यूशन हमने देखा, वहाँ पर कितनी रेनफॉल है, कितना टेम्परेचर वहाँ पर रहता है, टेम्परेचर का वेरिएशन कैसा रहता है, साल में किस समय गर्मी ज़्यादा होती है, किस समय सर्दी रहती है, वो हमने देखा। फिर हमने वहाँ पर कुछ विंड्स के बारे में भी पढ़ा था और हमने ये भी पढ़ा कि वहाँ पर किस तरीके की नेचुरल vegetation पाई जाती है। हमने देखा कि वहाँ पर टॉल ग्रासेस हैं, शॉर्ट ट्रीज होते हैं जो स्कैटर्ड फॉर्म में है, जो ट्रीज हैं वो डेसिडुअस हैं, काफ़ी ज़्यादा स्कैटर्ड फॉर्म में वो रहते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है हमने वो पिछले चैप्टर में या पिछले लेक्चर में बात करी है। आज हम लोग जो है थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, Animal लाइफ के बारे में बात करेंगे, ये देखेंगे कि यहाँ पर किस प्रकार के जानवर जो है वो पाए जाते हैं, Animal लाइफ कैसी है, और फिर थोड़ा सा ह्यूमन सेटलमेंट्स के बारे में, या मैंने आपको बताया था कि इसमें दो ट्राइब्स के बारे में बात की है, तो उनमें से एक ट्राइब के बारे में जो है हम लोग आज देखेंगे और बाकी एक ट्राइब के बारे में जो है वो अगले लेक्चर में देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस पार्ट को। देखिए, animal life of the savanna. Savanna की अगर हम बात करें और पर्टिकुलरली अफ्रीका की, अफ्रीका में मैंने आपको दिखाया था, हम बात कर रहे थे नाइजीरिया की, हम बात कर रहे थे सूडान की, है ना। वहाँ पर is the home of wild animals, वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आपको जो है जंगली जानवर या वाइल्ड एनिमल्स देखने को मिल जाएंगे। It is known as the big game country, इसको बिग गेम कंट्री के नाम से भी बोला जाता है। And thousands of animals are trapped और killed each year by people from all over the world. और इस जगह में, यानी कि जो ये अफ्रीका का कॉन्टिनेंट है, यहाँ पर बहुत सारे जानवर, या आप कह सकते हैं कि हज़ारों में जो जानवर हैं वो हर साल या तो पकड़े जाते हैं, मतलब ट्रैप किए जाते हैं, या फिर उनको मार दिया जाता है। और कौन मारता है? लोकल पीपल भी मार रहे हैं, और आप कह सकते हैं कि बाहर से पूरे दुनिया के लोग जो है वहां पर जाके इस तरीके की हरकतें कर रहे हैं। एनिमल्स जो है उनको क्यों मारा जा रहा है? They are tracked down for their skin, मतलब उनकी जो खाल है उसके लिए, हॉर्न्स, हॉर्न्स मतलब जो उनके सींग वगैरह होते हैं उसके लिए, टस्क मतलब जो उनके दांत हैं, है ना, बोन्स मतलब हड्डियां, हेयर मतलब उनके बाल, और बाकी चीज़ों के लिए भी उनको या तो जिंदा पकड़ा जा रहा है and sent out of Africa as zoo animals, है ना, या फिर अफ्रीका से बाहर भेज दिया जा रहा है जू की तरह, या फिर उनका इस्तेमाल लेबोरेटरी के स्पेसिमेन के लिए किया जा रहा है, या फिर उनको पेट्स के यू के रूप में भी जो है, यानी पालतू जानवर के रूप में भी उनका यूज किया जा रहा है। There is such a wealth of animal life in Africa that many of the animal films that we see at the cinema are actually taken in the savanna. इसमें यह बोला जा रहा है कि यहाँ पर जो Animal लाइफ है वो इतनी ज़्यादा है, यानी कि यहाँ पर इतनी ज़्यादा स्पीशीज़ हैं, इतने ज़्यादा वाइल्ड एनिमल्स हैं कि हम जो भी most of the animal films देखते हैं, है ना, कहाँ पर सिनेमा वगैरह में, तो वो सवाना से ही लिए जाते हैं। जैसे आप लोगों को अगर याद है, कुछ चैनल होते हैं, जैसे डिस्कवरी चैनल है, है ना, एक चैनल होता है नेशनल ज्योग्राफिक, एक चैनल है एनिमल प्लेनेट। तो उसमें इस तरीके की एनिमल फिल्म्स या एनिमल के ऊपर शॉर्ट मूवीज या डॉक्यूमेंट्रीज वगैरह आती है। तो मोस्ट ऑफ देम जो है वो कहाँ पर शूट की जाती है, सवाना में ही की जाती है, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे एनिमल्स हैं। अब यहाँ पर जो एनिमल्स हैं वो मेनली दो ग्रुप उनके कह सकते हैं हम, है ना। एक तो है ग्रास ईटिंग हर्बीवोरस, यानी कि घास खाने वाले हर्बीवोरस एनिमल्स, और दूसरे हो सकते हैं मांस खाने वाले कार्निवोरस, यानी कि एक तरीके से कह सकते हैं कि शाकाहारी और मांसाहारी। जो हर्बीवोरस एनिमल्स हैं they are often very alert and move swiftly from place to place in search of green pastures. जो हर्बीवोरस एनिमल्स हैं वो बहुत ज्यादा कैसे हैं, अलर्ट हैं, मतलब चौकन्ने हैं। अब देखिए ये आप एक तरीके से उनकी करेक्टरिस्टिक भी कह सकते हैं या मजबूरी भी कह सकते हैं। कैसे? क्योंकि एक ही जगह है, सपोज कर लीजिए मैं आपको एग्जांपल दूं, एक जंगल है या एक जंगल का कोई छोटा सा एरिया है, वहां पर एक शेर है, एक टाइगर रह रहा है और एक डियर रह रहा है, यानी कि एक हिरन रह रहा है। अब हिरन के लिए तो मजबूरी है कि उसको चौकन्ना तो रहना ही पड़ेगा, अगर वो चौकन्ना नहीं रहेगा तो उसको शेर खा देगा। तो सिमिलर बात यही है कि यहाँ पर हर्बीवोरस एनिमल्स भी हैं, कार्निवोरस एनिमल्स भी हैं, तो हर्बीवोरस एनिमल्स जो है वो अलर्ट तो उनको रहना ही पड़ेगा, तो इसलिए वो काफी ज्यादा अलर्ट है और एक जगह से दूसरी जगह वो जो है स्विफ्टली मूव करते हैं, बहुत अच्छे से मूव करते हैं। किसकी खोज में जाते हैं वो? ग्रीन पास्चर्स, यानी कि उनको ऐसे हरे खेत चाहिए जहां पर जाके वो क्या कर सकें, घास वगैरह खा सकें। They are endowed with great speed to run away from the savage flesh eaters that are always after them. और ये कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं जो ये हर्बीवोरस भी हैं, वो गाय वगैरह नहीं है, है ना, मतलब गाय वगैरह ऐसा जो है वो ऐसे जंगलों में नहीं रहेगी, उनको हम अभी आगे जाके देखेंगे कुछ ट्राइब्स वगैरह उन्हें क्या कर रखा है, कैटल्स को डोमेस्टिकेट किया हुआ है, वो अपने अपने पर्पस के लिए उनको यूज कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर जो ये एनिमल्स की बात हो रही है वो कैसे है, उनके पास बहुत तेज स्पीड है, यानी कि वो बहुत तेज गति से क्या कर सकते हैं, दौड़ सकते हैं। और फिर वही बात, दौड़ना उनकी फिर से मजबूरी है, क्योंकि अदरवाइज जो ये मांसाहारी जानवर है, जो कार्निवोरस एनिमल्स है, वो इनको खा जाएंगे, वो हमेशा इनके पीछे पड़े रहते हैं और इनको खा जाएंगे। और इस तरीके की चीज़ें जो है आपने वही डिस्कवरी चैनल पे या नेशनल एनिमल जो एनिमल प्लेनेट वगैरह चैनल आता है उसमें देखा होगा। The leaf and grass eating animals, यानी कि पत्ते खाने वाले और घास खाने वाले जानवरों में एक तो जेबरा है, है ना, जेबरा आपने देखा होगा। फिर एक एंटीलोप है, एंटीलोप जो है वो एक तरीके से डियर की ही एक प्रजाति है, यानी कि हिरन की एक प्रजाति है। जिराफ है ना, जिराफ है, डियर है, डियर तो आपका नॉर्मल जो डियर है वही है। फिर गजेल है, गजेल भी आपके एक तरीके से जो है ये सब डियर की ही प्रजातियां हैं। एलिफेंट मतलब हाथी, है ना, और दूसरा है उकापी। उकापी भी एक तरीके से आप कह सकते हैं कि जिराफ की एक प्रजाति है और इसको जो है जेब्रा जिराफ भी बोला जाता है। जेब्रा जिराफ मतलब इसका जो पीछे का पोर्शन होता है that looks like a zebra, ठीक है, तो ये चीजें हैं। अब many are well camouflaged species and their presence amongst the tall greenish brown grass can not be easily detected. Camouflage का मतलब क्या होता है कि जब आप अपने बॉडी को इस तरीके से मतलब डिज़ाइन कर लें या इस तरीके से उसको रखें कि आप आप में और आपके जो पीछे बैकग्राउंड है उसमें कोई ज़्यादा अंतर देखने को ना मिले। तो कैमोफ्लाज का एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल आप कह सकते हैं कि आपको इंडियन आर्मी में देखने को मिलेगा कि इंडियन आर्मी जो होती है वो अपने ड्रेस को इस तरीके से रखती है कि उसके ऊपर कुछ पत्ते वगैरह, कुछ झाड़ वगैरह लगा के भी रखते हैं ताकि उनमें और उनका जो पीछे बैकग्राउंड है उसमें कोई भी अंतर देखने को नहीं मिलता। कैमोफ्लाजिंग बेसिकली इसलिए की जाती है ताकि आप अपने दुश्मन से अपने आप को क्या कर सके, छुपा सके, अपने आप को बचा सके। तो इसलिए वहां पर क्या है कि बहुत बड़ी बड़ी ग्रीनिश ब्राउन ग्रास है, यानी कि हरी और भूरी रंग की घास घास है और वो भी काफी लंबी लंबी है। तो इस तरीके से वो उसमें कैमोफ्लाज तरीके से रहते हैं और वहां पर उनकी जो प्रेजेंस है वो दिख नहीं पाती है। जिराफ तो आपको पता ही है, इसकी क्या होती है, गर्दन जो है बहुत लंबी होती है, ठीक है। तो ये अपने एनिमीज को दूर से भी देख सकता है, ग्रेट डिस्टेंस अवे से भी ये अपने एनिमीज को देख सकता है। और एलिफेंट तो आपको पता ही है, हाथी तो इतना बड़ा है और स्ट्रांग भी है, that few animals will venture to come near it. और बहुत ज़्यादा एनिमल्स जो है वो हाथी के पास नहीं आते क्योंकि उनको पता है कि हाथी बहुत बड़ा भी है और बहुत स्ट्रॉन्ग भी है। अगर हाथी ने अपना एक पैर भी रख दिया तो छोटे मोटे जानवर तो जो है ऐसे ही दब जाएंगे, है ना। तो इसलिए हाथी के पास नहीं आते। और जिराफ जो है वो इसलिए थोड़ा सा बच जाता है क्योंकि उसकी गर्दन काफ़ी लंबी है, तो वो अपने एनिमी को, अपने दुश्मन को जो है काफ़ी दूर से ही देख सकता है। It is well equipped with tusk and trunk for defence. ये किसकी बात हो रही है? हाथी की। ये हाथी के पास टस्क है यानी कि बहुत बड़े दांत है और ट्रंक है यानी कि जो सूंड है उससे भी वो अपना बचाव या अपना डिफेंस कर सकता है। अब कार्निवोरस एनिमल्स यहाँ पर क्या है, जैसे कि लायन है ना, लायन है, टाइगर है, लेपर्ड है, हाइना है, panther, jaguar, jackal, lynx and puma. इनके पास पावरफुल जॉज होते हैं। जॉज मतलब पंजे, है ना, बहुत ही मजबूत इनके पास पंजे होते हैं और दांत तो हैं ही इनके पास। इससे ये क्या करते हैं, बाकी सारे एनिमल्स के ऊपर अटैक कर सकते हैं। इनका जो नेचुरल कलरिंग है लाइट येलोइश ब्राउन है ना, लाइट, ये सारे के सारे जनरली ऐसे ही होते हैं, लाइट येलो ब्राउन कलर के होते हैं। टाइगर्स के पास क्या है, स्ट्रिप्स है। लेपर्ड के पास आपको पता है स्पॉट होता है, है ना। तो वो जो इनका टाउनी बैकग्राउंड है, सवाना का टाउनी ये जो वर्ड बना है ये आपका बना है टेन कलर से। टेन कलर आपको पता है कि हल्का सा कैसा कलर होता है, a kind of a brownish colour, है ना। तो ब्राउनिश कलर से ये लगभग लगभग क्या होते हैं, ये भी थोड़ा सा छुप जाते हैं, मतलब एक तरीके से कैमोफ्लाजिंग ये भी कर पाते हैं। तो अब इन, अब अच्छा ये चीज आपको लग रही होगी कि हमने जैसे बोला कि हर्बीवोरस एनिमल तो छुपते हैं इनसे बचने के लिए, कार्निवोरस से। ये कार्निवोरस क्यों छुपते हैं? अगर आपने कभी भी डिस्कवरी चैनल पर या एनिमल प्लेनेट पर, नेशनल ज्योग्राफिक पर अगर इस तरीके की कोई शॉर्ट प्रोग्राम या कुछ मूवी तरीके की देखी है तो आपने देखा होगा कि शेर जब शिकार करता है या कोई भी ऐसा जानवर जो शिकारी है, जब भी वो किसी और जानवर का शिकार करता है तो वो पहले छुप के रहता है और जैसे ही वो देखता है कि कोई हिरन आया या इस तरीके का कोई जानवर आया तो वो एकदम से भाग के उसके ऊपर शिकार करता है। तो वही जो एकदम से वो छुपे रहने वाला एक जो सीन है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये छुपने के लिए इस तरीके के बैकग्राउंड का यूज करते हैं। तो यही चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है कि they often hide themselves in shady spots up in the branches and amidst the tall bushes, and many wild animals as well as hunters themselves are caught unawares in this manner, है ना। तो इसमें जो ये सारे के सारे जो हंटर्स वगैरह हैं उनको वो पता नहीं लग पाता, तो फिर वो इनको मतलब उल्टा जो है हंटर वगैरह के ऊपर हमला ये कर देते हैं। Along the rivers and in marshy lakes are numerous species of reptiles and mammals. नदियों के पास या फिर जहां पर दलदल वाले इलाके हैं, मार्शी लेक्स वगैरह हैं, वहां पर रेप्टाइल्स और मैमल्स की कुछ प्रजातियां पाई जाती हैं, जैसे कि क्रोकोडाइल जो घड़ियाल वगैरह है, एलिगेटर भी is also a type of a crocodile only species होती है। मॉनिटर्स जो है they are the species of a kind of lizard, जो छिपकली होती है उसका प्रकार है ये, है ना, जाइंट लिजर्ड, ये सारे के सारे हैं। Together with the larger rhinoceros, जो राइनोसरस है दरियाई घोड़े वो यहाँ पर पाए जाते हैं, हिप्पोपोटामस जो है वो यहाँ पर पाए जाते हैं, है ना, गैंडे, दरियाई घोड़े, ये सब यहाँ पर पाए जाते हैं। In such an animal paradise there are many diverse species of birds, snakes, butterflies, moths and insects. तो यहाँ पर ये चीजें भी हैं। अब आप देखिए कि यहाँ पर हर्बीवोरस एनिमल्स भी हैं, यहाँ पर कार्निवोरस एनिमल्स भी हैं। इस तरीके के जो ये रेप्टाइल्स हैं, क्रोकोडाइल्स और आपके लिजर्ड्स या फिर कुछ ऐसे मैमल्स जैसे राइनोसरस, हिप्पोपोटामस, ये भी हैं। फिर कुछ और बर्ड्स, स्नेक्स, बटरफ्लाइज, इंसेक्ट्स, ये सब चीज़ें हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पूरे के पूरे जो मतलब रीजन है उसमें एनिमल्स वगैरह काफ़ी ज़्यादा पाए जा रहे हैं। अब इसके बाद क्या लिखा है कि in many parts of East and South Africa, East Africa और साउथ अफ्रीका के बहुत सारे पार्ट्स में नेशनल पार्क जो है वो बनाए गए हैं which control the killing of animals. और नेशनल पार्क बनाए गए हैं तो वहां पर क्या कर रहे हैं कि एनिमल्स की किलिंग को, उनके मारने को जो है वहां पर कंट्रोल किया जा रहा है, उसके ऊपर नियंत्रण लगाया जा रहा है। This is a necessity if many of the rare species of animals are to be preserved and protected from wanton shooting. और ये नेशनल पार्क वगैरह बनाना, इनका कंजर्वेशन करना जो है वो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि ज़रूरी भी है, नेसेसिटी बन गई है। क्यों? क्योंकि अगर इस तरीके के रेयर स्पीशीज़ को बचाना है, है ना, और उनको लोगों के शिकार होने से या जो लोगों की शूटिंग वगैरह करने की आदत है, जो उनको शिकार करने की आदत है, उससे अगर बचाना है तो उसके लिए नेशनल पार्क वगैरह जो है बनाने ही पड़ेंगे। In Kenya there are large hotels and viewing towers built in the heart of the savannas with special transport arrangements to bring tourist in to see the animals in their natural settings. यानी कि केनिया में इस तरीके के बहुत सारे होटल्स और व्यूइंग टावर्स बने हुए हैं सवाना के बीचों बीच में, और उनके पास कुछ ट्रांसपोर्ट अरेंजमेंट वगैरह भी है जिससे वो टूरिस्ट वगैरह जो है ये एनिमल्स को देखने जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा एनिमल सफारी या जंगल सफारी जिसको बोलते हैं, उस तरीके की चीज़ ये है।
This is a progressive step made in conservation conserving animal life of the savanna and should be encouraged. तो ये एक प्रोग्रेसिव स्टेप है जो कि Animal लाइफ को कंजर्व करने के लिए लिया जा रहा है और इसको जो है और ज़्यादा एनकरेज किया जाना चाहिए। I hope ये चीज़ जो है यहाँ पर कि कौन कौन से एनिमल्स पाए जाते हैं और क्या है वो आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद बात करेंगे Human लाइफ की। अभी तक हमने vegetation देख ली, हमने एनिमल्स देख ली, अब हम बात करेंगे कि यहाँ पर Human लाइफ कैसी है। अब अगर हम Human लाइफ की बात करें तो within the savanna lands of the tropics live many different tribes who are either cattle pastoralists like the Masai of the East African Plateau or settled cultivators like the Hausa of the northern Nigeria. तो यहाँ पर दो ट्राइब्स के नाम आपको दिए हुए हैं और उनका दो अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक भी दिया हुआ है। एक तो Cattle pastoralist है। Cattle pastoralist मतलब जो अपने पशुओं को लेकर क्या करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते हैं, है ना। और ये है आपके ईस्ट अफ्रीकन प्लेट्यू की Masai ट्राइब। और दूसरी एक ट्राइब है जो है सेटल्ड कल्टीवेटर, यानी कि वो एक जगह पर ही रह के अपनी खेती वगैरह करते हैं। ये है नॉर्दर्न नाइजीरिया की हाउसा ट्राइब। अब इन दोनों के बारे में ही जो है हम अलग अलग यहाँ पर देखेंगे। तो यही लिखा है कि we shall examine the life of these two groups of people more closely and house and see how they adapt themselves to the savanna environment. यानी कि इन लोगों की लाइफ के बारे में अब हम थोड़ा सा और ज़्यादा नज़दीकी से क्लोज तरीके से देखेंगे और ये देखेंगे कि कैसे इन्होंने सवाना एनवायरनमेंट के साथ क्या किया है, अपने को अडेप्ट किया है। तो सबसे पहले अगर हम पहली ट्राइब की बात कर लें, that is the Masai, जो Cattle pastoralist है, इनके बारे में। ये Masai जो है एक प्रकार की नोमैडिक ट्राइब है। नोमैडिक ट्राइब क्या होती है? Who once wandered with their herds of cattle in the central highlands of East Africa in Kenya, Tanzania and Uganda. यानी कि ये क्या करते थे, अपना जो पशु होते थे, पशुओं के झुंड के साथ ये एक जगह से दूसरी जगह क्या करते थे, घूमते रहते थे। नोमैडिक ट्राइब्स यही होती है, है ना, जो बंजारे होते हैं वो यही काम करते हैं। और कहाँ पर घूमते थे ये? ईस्ट अफ्रीका में। ईस्ट अफ्रीका में केनिया, तंजानिया, युगांडा, इन जगहों पर। At the height of their power in the mid nineteenth century they numbered about fifty thousand. यानी कि जब इनकी पावर वगैरह बहुत ज़्यादा हुआ करती थी तो उस समय लगभग हम कहें कि नाइनटीन्थ सेंचुरी के मध्य में इनकी संख्या हुआ करती थी पचास हज़ार के आसपास। लेकिन आज की अगर हम बात करें तो after a century tribal clash, इनके बीच में भी अब क्या होगा कि पूरी की पूरी ट्राइब है उसमें भी छोटे छोटे ग्रुप्स बनेंगे तो उसमें भी आपस में लड़ाई झगड़े होते रहेंगे, है ना, क्लैश होंगे। साथ ही साथ एपिडेमिक्स आएंगे, मतलब एपिडेमिक्स जो आए हैं उसकी वजह से या नेचुरल डेथ होगी, तो इनका जो नंबर है वो बहुत ज़्यादा क्या हो गया है, ग्रेटली रिड्यूस्ड हो गया। यानी कि पहले पचास हज़ार के आसपास हुआ करते थे, आज जो है ये सिर्फ fifteen thousand square miles of Masai reserve, Masai reserve in Kenya और तंजानिया तक ही ये कन्फाइन हो गए हैं, सीमित हो गए हैं।
Their old grazing grounds in the Kenyan highlands were taken over first by the immigrant white settlers for plantation agriculture, coffee, tea, cotton के लिए, and dairy farming, and later after independence by the African farmers. यानी कि इनकी, क्योंकि पहले क्या होता था कि इनकी संख्या ज़्यादा थी, है ना, तो संख्या इनकी ज़्यादा होगी तो इनके पशु भी ज़्यादा होंगे, इनके कैटल भी ज़्यादा होंगे। तो ये जब घूमते थे, जब ग्रेजिंग कराते थे अपने एनिमल्स को, तो इनको ज़्यादा जगह की ज़रूरत पड़ती होगी। अब जैसे जैसे क्या हुआ है कि इनका संख्या कम होती चली गई है तो इन्होंने जगह छोड़नी शुरू करी, मतलब ये कम जगह में आके रहने लग गए हैं, है ना, सिर्फ 15,000 स्क्वायर माइल तक ही सीमित रह गए हैं। तो जो इन्होंने पहले ज़मीन यूज़ करी थी, जो अब ये यूज़ नहीं करते, वहाँ पर क्या हुआ है कि वाइट सेटलर्स यानी कि बाहर से जो है और लोग आए हैं और उन्होंने यहाँ पर प्लांटेशन एग्रीकल्चर स्टार्ट कर दिया है, कॉफ़ी, टी, कॉटन, इन सब का, है ना, और साथ ही साथ डेयरी फार्मिंग भी वो यहाँ पर अब कर रहे हैं। और जब फिर आज़ाद हो जाता है देश तो उस समय फिर वहाँ पर अफ्रीकन फार्मर जो है वो भी आने लगे। मतलब जिस समय कॉलोनाइजेशन का पीरियड था तो उस समय जो यूरोपियंस वगैरह आए उन्होंने यहाँ पर इस तरीके की चीज़ें करी, प्लांटेशन एग्रीकल्चर, डेयरी फार्मिंग वगैरह। और जब बाद में आज़ादी इनको मिल गई तो वहाँ पर फिर अफ्रीकन फार्मर्स ने वो जगह ले ली। They now occupy the less favoured area of savanna in which are grazed something like a million cattle and perhaps twice as many as sheep and goats. तो यानी कि आज की डेट में ये सवाना के ऐसे एरिया में है जो लेस फेवर्ड है, यानी कि जिसको बहुत ज़्यादा फेवर नहीं किया जाता है, और वहां पर मिलियन कैटल यानी कि बहुत ज़्यादा संख्या में इनके कैटल्स वगैरह हैं, और उससे भी ज़्यादा कैटल्स मतलब क्या है, जो आपकी गाय वगैरह होती है, दे आर कैटल्स, और उससे भी ज़्यादा जो है वहाँ पर है शीप एंड गोट। इसके बाद लोअर स्लोप्स में अगर हम बात करते हैं, ईस्ट अफ्रीकन प्लेट्यू के लोअर स्लोप की अगर हम बात करें, जहां पर रेनफॉल बहुत कम है, कितनी, 20 इंच के आसपास, और जहां पर बहुत लंबे समय तक क्या रहता है, सूखा रहता है, ड्रॉट रहता है, तो grass seldom reaches a foot high, तो वहां पर जो घास है उसकी हाइट एक फुट तक भी नहीं पहुंचती, और वो घास जो है वो न्यूट्रिशियस भी नहीं है, यानी कि उसमें कोई भी पोषण तत्व भी नहीं है। और when there is a drought, जिस समय सूखा पड़ता है तो Masai जो है वो कहाँ चले जाते हैं, वो ऊपर की तरफ चले जाते हैं, हायर और कूलर प्लेट्यू रीजन्स में, in which their herds can graze on the better pastures. क्योंकि अब ऑब्वियसली बात है कि अगर घास वगैरह नहीं होगी तो उनके इतने सारे जो कैटल वगैरह हैं वो खाएंगे क्या, तो वो बेटर पास्चर्स की तलाश में जो है एक तरीके से ऊपर की तरफ को चले जाते हैं। और ये चीज़ें जो है हमने इंडियन Geography में भी पढ़ी है। इस टर्म को बेसिकली हम लोग क्या बोलते हैं, this term is known as transhumant, है ना। ट्रांस ह्यूमन इसको बोला जाता है कि वो नीचे रहते हैं, जिस समय गर्मी होती है तो वो ऊपर की तरफ चले जाते हैं, जिस समय सर्दी होती है तो नीचे की तरफ को आ जाते हैं। यही चीज़ यहाँ पर लिखी गई है। ये बनाते हैं circular huts with sticks, bushes and muds for temporary shelter, क्योंकि उन्होंने देखिए परमानेंट तो रहना नहीं है, है ना, जहां पर इनको ग्रेजिंग करने के लिए, इनके कैटल वगैरह के ग्रेज करने के लिए फील्ड मिलेगा, ये वहीं पर जाएंगे। तो ये स्टिक्स, बुशेस और मड से अपना टेम्परेरी एक शेल्टर बनाते हैं। कैटल को जो है एक स्पेशल एनक्लोजर में रखा जाता है रात में, and are protected from attack by the wild animals by a strong fence. जो कैटल वगैरह है उसको रात को एक स्पेशल एनक्लोजर में रखा जाता है और उसको जंगली जानवरों के अटैक से बचाने के लिए स्ट्रॉन्ग फेंस या यानी कि तार बाड़ वगैरह जो है वो भी लगाई जाती है।
अब जो कैटल Masai के द्वारा रखी जाती है that is known as a zebu cattle. Zebu cattle जो है वो उसमें हम्प्स होते हैं। हम्प्स मतलब उसके पीठ में, जैसे आपने ऊँट देखा है ना, ऊँट के पीठ में एक हम्प होता है, उस तरीके का हम्प होता है। और लॉन्ग हॉर्न्स यानी कि उसके जो सींग वगैरह होते हैं वो काफी बड़े होते हैं। They are treated with great respect and affection and are never slaughtered for food और फॉर सेल। और उसको जो है ये लोग काफ़ी ज़्यादा क्या करते हैं, रिस्पेक्ट, आदर भाव से रखते हैं, अफेक्शन से रखते हैं और कभी भी उसको स्लॉटर नहीं करते, मतलब उसको मारते नहीं है, मीट वगैरह के लिए या बेचने के लिए उसको मारते नहीं है। जो बीफ है ये कंज्यूम कब करते हैं, when they die a natural death from old age और डिजीज। अब ये कैटल जो है ये भी कभी ना कभी तो मरेगा, है ना, या तो ये अपनी ओल्ड एज की वजह से मर जाए या फिर किसी बीमारी की वजह से मर जाए, तब ये उसका बीफ कंज्यूम करते हैं, अदरवाइज बीफ के लिए ये उसको मारते नहीं है। They are never used as draught animals and are kept entirely for the supply of milk and blood. Draught animals मतलब होता है कि जो खेत वगैरह में हल वगैरह चलाने के लिए यूज करते हैं या कुछ सामान वगैरह ढोने के लिए यूज करते हैं, तो ड्रॉट एनिमल्स की तरह ये जेबू कैटल को कभी भी यूज नहीं करते। और दूसरी बात है कि जेबू कैटल का यूज करते हैं ये किसके लिए, मिल्क के लिए और ब्लड के लिए। अब ये मिल्क तो आपको समझ में आ रहा होगा, जैसे गाय होती है, गाय दूध देती है, है ना, ये ब्लड का क्या कंसेप्ट है अभी देखते हैं। ब्लड का कंसेप्ट भी यहाँ पर दिया हुआ है। Milking is done by women before day break and at dusk. Milking मतलब जो उसका दूध निकालना होता है ना, जो दूध दोहना होता है, वो या तो सुबह के समय होगा, यानी कि जिस समय उजाला नहीं हुआ है, डे ब्रेक मतलब डॉन का जो समय होता है, और या फिर कब होगा, डस्क के समय में, यानी कि जिस समय शाम हो रही होगी उस समय। The yield is extremely low by any standard and usually not more than two pints are obtained at a single milking. जो यील्ड है वो बहुत कम होती है, जो दूध इनका निकलता है वो बहुत कम है और दो पाइंट से ज़्यादा नहीं मिलेगा। एक बार जिस समय दूध दोया जा रहा है उस समय दो पाइंट से ज़्यादा नहीं मिलेगा। पाइंट आप लगभग मान सकते हैं कि आधे लीटर को बोल सकते हैं, दैट इज अ पाइंट। अभी जो मिल्क है that is drunk either fresh और सार। अभी इसका जो दूध है वो या तो फ्रेश जिस समय निकाला हो उस समय पी सकते हैं, या फिर आप उसको थोड़े समय रख दें तो वो कैसा हो जाएगा, सार हो जाएगा, खट्टा हो जाएगा, उसके बाद भी इसको पी सकते हैं। लेकिन दूध से चीज़ बनाना जो है वो Masai ट्राइब को नहीं आता, तो cheese making is still not known to the Masai. अब उसके बाद ब्लड का क्या है, देखिए blood from both bulls and cows is drunk. जो खून है वो ये पीते हैं। अब ये खून को कैसे पीते हैं, क्योंकि मैंने बताया ऊपर में मारते तो है नहीं, तो खून को कैसे पीते हैं ये देखिए, इसका भी यहाँ पर तरीका दिखा है कि this is obtained by tying a leather cord around the neck of an animal until the veins swell. यानी कि ये उसके गर्दन पर एक लेदर का पट्टा बांधते हैं, है ना, एक लेदर की कॉर्ड या लेदर का पट्टा बांधते हैं। अब अगर आप मतलब ये चीज़ आपने अगर कभी खुद फील करी होगी कि अगर आप किसी चीज़ को अपने हाथ पर या कहीं पर अगर बहुत टाइट से बांधते हैं तो जो नसें होती हैं वो थोड़ा सा फूल जाती हैं, वो बाहर आने लग जाती हैं। तो उसी तरीके की चीज़ यहाँ पर ये करते हैं कि उसके गले में पट्टा बांधते हैं और इतनी तेज़ी से टाइट बांधते हैं कि उसकी जो वेन्स है वो क्या हो जाती हैं, स्वेल कर जाती है, उसकी नसें जो है थोड़ा सा फूल जाती हैं। फिर उसके बाद ये क्या करते हैं, vein is then punctured by a small arrow head and the blood gushes out and is collected and drunk fresh और क्लॉटेड। तो फिर उसमें एक तरीके से ये कुछ मतलब एक तरीके से आप कह सकते हैं कि कुछ नुकीली चीज चुबाते हैं। अब कहीं पर भी अब नसों में अगर आप थोड़ा सा भी नुकीली चीज कुछ चुबाएंगे, कुछ पिन वगैरह जैसी भी चीज़ भी होगी, तो उससे क्या होगा, ब्लड में तो बहुत ज़्यादा फ्लो होता है, प्रेशर होता है, तो वो तुरंत बाहर की तरफ को आएगा, है ना, तो गशेज आउट। और फिर ये उसको कलेक्ट करते हैं और या तो उसको ये फ्रेश पीते हैं, है ना, उसका खून पीते हैं, और या फिर बाद में जब वो खून जम जाता है, क्लॉटेड हो जाता है, तब उसको ये पीते हैं। ये चीज़ें आप लोगों को सुनने में, देखने में थोड़ा सा अजीब लग रही होगी, बट ये ट्राइबल कम्युनिटीज जो होती है वहाँ पर इस तरह की चीज़ें होती हैं, है ना, वो खून वगैरह को ऐसे यूज़ करते हैं। कैटल जो है they are kept by every Masai family. Her family में जो है, हर Masai फैमिली में कैटल जरूर मिलेगा। They are considered far more valuable than anything else and are symbols of wealth. और ये जो चीज़ है वो और किसी भी चीज़ के मुकाबले और सबसे ज़्यादा क्या मानी जाती है, वैल्यूएबल या मूल्यवान मानी जाती है। और जितने ज़्यादा कैटल जिसके पास होंगे वो उतना बड़ा ही वहाँ पर वेल्दी या रिच पर्सन माना जाएगा, क्योंकि इसको एक सिंबल ऑफ वेल्थ माना जाता है। रिचेस्ट मैन जो होगा that has the largest herds of the cattle, leaving aside the sheep and goats which to the Masai tribes are of little significance. यानी कि रिचेस्ट मैन कौन होगा, सबसे अमीर आदमी वो होगा जिसके पास कैटल का सबसे बड़ा झुंड है, है ना। उसमें ये शीप और गोट को काउंट नहीं करते, मतलब जो टोटल नंबर निकाल रहे हैं, लार्जेस्ट हर्ड की बात कर रहे हैं, वो सिर्फ कैटल का है, शीप और गोट का नहीं है, क्योंकि उसको ये बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंस या महत्वपूर्ण नहीं समझते हैं। कैटल जो है they are used in payment for wives. अब ये क्या चीज़ है, ये पेमेंट फॉर वाइफ्स का मतलब है कि जैसे आपने एक नॉर्मल देखा होगा कि डाउरी सिस्टम होता है, दहेज प्रथा होती है, तो उसमें क्या होता है कि जब लड़की की शादी होती है तो वो दहेज देती है, मतलब वो अपने साथ दहेज लेके आती है। यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो आदमी है, जो इनके मेल है, वो शादी जब करते हैं तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि वो बीवी खरीद रहे हैं, मतलब वो एक से ज्यादा शादी भी कर सकते हैं और कैटल्स को वो एज सच बदले में देंगे। समझ पाए आप कि वो एक तरीके से बीवी खरीद रहे हैं और उसके लिए बदले में पेमेंट दे रहे हैं वो कैटल्स के रूप में। And when the father of the family dies, और जब किसी परिवार का जो मुखिया या जो पिता होता है जब वो मर जाता है तो उसकी माँ क्या करती है कि, कि उसका जो भी लाइव स्टॉक है वो उसको बच्चों के बीच में और सन्स के बीच में, स्पेसिफिकली जो उस परिवार के लड़के होते हैं उनके बीच में उसको बांट देती है। Masai जो है they will not slaughter the cattle for food, है ना, ये चीज़ फिर से यहाँ पर रिपीट की गई है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि Masai जो है वो कैटल को फूड के लिए कभी भी मारते नहीं है, स्लॉटर नहीं करते हैं, तो इसलिए अब वो खाएंगे क्या। So from the agricultural Tribes such as the Kikuyu of Kenya, they obtain a small amount of millet, bananas, groundnut and vegetables. तो वहाँ की जो एक एग्रीकल्चरल ट्राइब है केनिया की, that is Kikuyu, ये उनसे कुछ खाने पीने की चीज़ें जैसे मिलेट, बनाना, ग्राउंडनट, वेजिटेबल्स ये ले लेते हैं। अब because the number of cattle is more important to a Masai than their quality, है ना, Masai का जो ये फैमिली है, जो परिवार है या इनकी जो ट्राइब है, उसमें कैटल की क्वालिटी इंपॉर्टेंट नहीं है, कैटल का नंबर इंपॉर्टेंट है। जितने ज़्यादा कैटल होंगे उतना ज़्यादा वो उनको एक वेल्थ स्टेटस दे रहा है। The Masai will not willingly sell their cattle, तो वो अपनी कैटल को बेचेंगे नहीं। यानी कि अगर उनकी कैटल मान लीजिए किसी काम की नहीं भी रही, बीमार हो गई या कुछ भी है, लेकिन वो उसको बेचेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि उनका फोकस जो है वो नंबर पर है। So the large area of land which they occupy in East Africa is not used profitably. अब वही बात है कि अगर मान लीजिए कैटल कुछ काम आ रही है तो उससे तो फिर वो मतलब कुछ चीज़ कर भी सकते हैं, दूध वगैरह है या कुछ भी है कर सकते हैं, लेकिन कैटल ऐसी है कि वो किसी काम तो आ नहीं रही है ना, लेकिन कैटल है तो वो जगह तो कंज्यूम करेगी। तो इसलिए ईस्ट अफ्रीका जो इनका रीजन है जहां पर ये Masai ट्राइब रहती है, उसको उसका बहुत बड़ा ऐसा एरिया है जिसको प्रॉफिटेबली यूज नहीं किया जा रहा है। Great efforts are being made to get the Masai to care for their animals properly and raise them for sale, keeping only as many animals as the pasture can support. तो इस तरीके के बहुत सारे कदम उठाए भी गए हैं जिसमें Masai लोगों को ये समझाया जा रहा है कि वो अपने एनिमल्स की कैसे प्रॉपर तरीके से केयर कर सकते हैं और उनको वो सेल के लिए मतलब बेचने के लिए भी जो है मतलब बड़ा कर सकते हैं। और उनको ये भी एक चीज़ बोली गई है कि आप उतने ही एनिमल अपने पास रखें जितने आपके पास जितनी ज़मीन है, जहाँ पर आप इनको चारा वगैरह खिलाते हैं, जहाँ से ये घास वगैरह खाते हैं, वो ज़मीन जितने एनिमल्स को सपोर्ट कर सकती है आप उतने ही जो एनिमल्स हैं वो रखें, एक्स्ट्रा एनिमल्स ना रखें। Many Masai are responding to modern techniques, मतलब बहुत सारे अब Masai ट्राइब्स के लोग ऐसे हैं जो इन बातों को समझ रहे हैं, इन टेक्निक्स का यूज़ कर रहे हैं, but majority stubbornly continue in their old ways. लेकिन काफ़ी सारे जो पुराने हैं वो अभी भी अपनी पुराने विचारधारा में ही हैं और अपनी बात पर अड़े हुए हैं। Amongst most of the other African tribes pastoralism exist side by side with agriculture. तो अफ्रीकन ट्राइब जो है, अब इसमें तो सिर्फ हमने एक की बात करी, और भी ज़्यादा अफ्रीकन ट्राइब्स हैं, तो उसमें क्या है कि एग्रीकल्चर तो चल ही रहा है, उसके साथ साथ ये पेस्टोरलिज्म जो है, जो कैटल वगैरह ये चराने वाला जो काम है, वो भी साथ साथ चल रहा है। तो इस पार्ट को हम लोग इतना ही रखते हैं। इस पार्ट में हम लोगों ने ये देखा कि Animal लाइफ कैसी है सवाना रीजन की, है ना, और साथ ही साथ हमने एक ट्राइब के बारे में भी पढ़ा, that is the Masai tribe, और वो किस तरीके से कैटल्स वगैरह का यूज़ करते हैं और क्या सब चीज़ें हैं वो हमने देखी। और वो हमने देखा कि एक तरीके से क्या है, Cattle pastoralist है जो अपने पशुओं के साथ एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते हैं। अब हमें एक दूसरी जो ट्राइब है उसके बारे में बात करनी है, that is the Hausa tribe, जो कि सेटल्ड कल्टीवेटर है, यानी कि जो एक जगह पर रह के ही कल्टीवेशन वगैरह करते हैं, एग्रीकल्चर वगैरह करते हैं। तो उसके बारे में बात करेंगे। और साथ ही साथ कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स, प्रॉस्पेक्ट्स और डेवलपमेंट ऑफ The Savanna के बारे में बात करेंगे जो वहाँ पर चीज़ें चल रही है, उसको हम लोग अगले लेक्चर में देखेंगे और अगले लेक्चर में मोस्ट प्रोबेबली हमारा जो ये चैप्टर है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो कंटेंट रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप हमारा टेलीग्राम का group OOkul GS UPSC discussion forum इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप इसको टेलीग्राम में सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं और अपने जो भी डाउट्स, जो भी क्वेरीज हैं वो आप हमसे यहाँ पर पूछ सकते हैं। फुल कोर्स में अगर आप एनरोल करना चाहें तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, उसके थ्रू भी आप कर सकते हैं। कोर्स को एक्सेस करने में, परचेस करने में कोई भी अगर तकलीफ आती है तो टेक्निकल क्वेरी के लिए आप हमारी OOkul हेल्प डेस्क की ईमेल आईडी support at the rate ookul dot C O पे हम पर से संपर्क कर सकते हैं या फिर आप हमसे social media platforms Facebook, Instagram, LinkedIn या ट्विटर के थ्रू भी जुड़ सकते हैं। तो चलिए मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.